नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया के एक हिस्से में चल रहा युद्ध, सैन्य संघर्ष किस तरह से पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था को चौपट करता है, इसकी ताजा मिसाल है यूक्रेन में चल रहा युद्ध। इस साल फरवरी से शुरू हुआ यह युद्ध इस समय दुनिया की तमाम बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को एक के बाद एक चौपट कर रहा है, गहरे संकट में डाल रहा है। अमेरिका से लेकर यूरोप तक में हर जगह खाने की चीजों की, ईंधन की, ऊर्जा की, जैसे बिजली, इन सब की कीमतों में इतनी बेइंतहा वृद्धि हुई है जिसने लोगों को आक्रोशित किया है। बड़े पैमाने पे प्रदर्शन हो रहे हैं। अमेरिका में फूड बैंक के आगे लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। महंगाई इतनी अधिक है, गैस की कीमतें इस तरह से बढ़ गई हैं कि लोग चैरिटेबल फूड यानी चैरिटेबल खाना लेने के लिए पैदल पहुंच रहे हैं, लाइनों में लगे हुए हैं। और पूरा यूरोप, खास तौर से फ्रांस, फ्रांस में देखिए कि किस तरह से विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। वहां जिंदा रहना, खाना, ईंधन, ऊर्जा सब की कीमतें बहुत बढ़ रही हैं। आज पड़ताल दुनिया भर की में हम तीन अहम खबरों पर चर्चा करेंगे और ये तीनों खबरें एक तरह से आपस में जुड़ी हुई हैं। पहली दो खबरें तो खास तौर से इनका सीधा ताल्लुक है यूक्रेन और रूस के बीच चल रहे संघर्ष का। इसी क्रम में ईरान की राजधानी तेहरान में रूस के राष्ट्रपति putin, ईरान के राष्ट्रपति रईसी और तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोआन की बैठक हो रही है। यह बैठक बहुत अहम है। इसमें गेहूं को लेकर, गेहूं के एक्सपोर्ट को लेकर समझौते की तरफ जो दुनिया बढ़ रही है उसकी छाप है, उसका रास्ता निकलेगा। यहां आपको हम बता दें कि यूक्रेन के ब्लैक सी ओडिशा बंदरगाह में बहुत बड़ी संख्या में गेहूं फंसा हुआ है, जिसे निकालना यूक्रेन और रूस दोनों के लिए जरूरी है, या यूं कहिए कि पूरी दुनिया के लिए जरूरी है। और इसी तरफ बढ़ रहे हैं यह तीनों देश, एक रास्ता निकल रहा है जिसमें संयुक्त राष्ट्र पहले अपनी सहमति दे चुका है। यहां ध्यान रहे कि दुनिया को 30% गेहूं रूस और यूक्रेन मिलकर देते हैं। दूसरी अहम खबर, रूस से जर्मनी गैस जो जाती है, गैस की जो आपूर्ति होती है, उसकी जो सबसे बड़ी पाइपलाइन है, सबसे बड़ा जो पूरा का पूरा नेटवर्क है, उसका नाम है नॉर्ड स्ट्रीम, जिससे 55 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस जाती है। यह रखरखाव के लिए बंद है और इसे लेकर गंभीर चिंता जताई जा रही है। जर्मनी आशंकित है क्योंकि हम सब जानते हैं कि यूरोप ने यूक्रेन संघर्ष की वजह से रूस पर सैंक्शन लगा रखे हैं और अब आप देखिए कि वह इस बात पर भी चिंता जता रहा है कि अगर सही समय यह लाइन खुली नहीं तो वह गंभीर संकट में फंस जाएगा, क्योंकि जर्मनी के जरिए ही यूरोप के कई देशों में यह गैस पहुंचती है।
और तीसरी खबर श्रीलंका की, जो हमारा पड़ोसी देश है। हम सब देख रहे हैं कि श्रीलंका में जबरदस्त राजनीतिक परिवर्तन आया है, जनता ने कमान संभाली है और जनता के दबाव में वहां के राष्ट्रपति gotabaya rajpaksha भाग खड़े हुए, लेकिन अभी भी वह बाहर से किस तरह से कमान संभालने की कोशिश कर रहे हैं, इसका विरोध चल रहा है। और सबसे अहम बात यह कि आगे आने वाले दिन बताएंगे कि किस तरह से जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वह आर्थिक संकट से श्रीलंका को निकालेगी। प्रबीर, हम देख रहे हैं कि यूक्रेन में जो संघर्ष चल रहा है, युद्ध चल रहा है, इसका असर पूरी दुनिया में पड़ रहा है और इसी क्रम में जो अहम बैठक हो रही है जिसमें रूस, तुर्की और ईरान के राष्ट्रपति मिल रहे हैं, यह एक बहुत अहम बैठक इसलिए भी है क्योंकि लंबे समय से गेहूं को लेकर, ब्लैक सी को लेकर एक जो संकट पैदा हुआ था उसे हल करने के लिए संयुक्त राष्ट्र सहित तमाम लोग सामने आए हैं। आप ये जो बैठक हो रही है इसे कैसे देखते हैं और इसकी पृष्ठभूमि क्या है?
मेरे ख्याल से इसकी बैठ इस बैठक की पृष्ठभूमि सिर्फ तुर्की और जो तुर्की में बैठक हुई थी ये गेहूं की एक्सपोर्ट को लेके, यूक्रेन से गेहूं को एक्सपोर्ट लेके उस उस फ्रेमवर्क में न देखें, क्योंकि अभी बाइडेन सऊदी अरेबिया गए, इसराइल से बातचीत की, वहां पर उनकी एक बहुत आई टू you you to जो है कोशिश है कि इसराइल, भारतवर्ष, साउथ इस पे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इनको लेके यूनाइटेड स्टेट्स लेके बैठक करे। तो बहुत सारे पैरेलल प्रयास चल रही है और खास तौर को वेस्ट एशिया, क्योंकि वो तेल के दृष्टिकोण से बहुत ही अहमियत रखता है, तो उसकी अलग अस्तित्व कैसे बनेगी ये दुनिया में सवाल है, इस वक्त प्रश्न चिन्ह है। कि अभी तक ये समझ था ये तो अमेरिका का बैकयार्ड है, जो अमेरिका चाहेगा वेस्ट एशिया में वही होगा, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Israel सब उसके साथ है। तो ये मिलके एक उनका दबदबा इस क्षेत्र में था। ईरान करीब एक एक कोने में रह गया था जिसको पूरी तरह से घेर लिया गया था। ये चीज इस वक्त यूक्रेन की जो जंग चल रही है इसमें नेटो के कमजोरी दिखाई पड़ रहा है। आज की नहीं, बहुत पहले से वेस्ट एशिया में शुरू हुआ है और इसको लेके साफ है कि जो पहले अमेरिका कहता था वही होता, वो इस वक्त नहीं हो रहा है। और सऊदी अरेबिया में बाइडेन को कह सकते एक ठंडा welcome मिला और उसने भी खत्म होने के बाद मोहम्मद बिन सलमान को गाली दिया और इसके बाद उन्होंने भी, सलमान ने भी कहा कि भाई आप तो हमारे बारे में कह रहे हैं, गलती की थी हमने, सही बात है खशोगी की जो मर्डर हुआ था वो सही नहीं था, पर आपने अबू गरीब में क्या कहा, क्या किया आपने, तो उसके बारे में आपका क्या रवैया है। तो ये सब कह के अमेरिका की जो पहले क्या कहेंगे जो मान थी और उनकी जो चलती थी वो इस वक्त नजर नहीं आ रहा है। ईरान, तुर्की और रूस, ये अगर वहाँ ईरान में मिलते हैं तो ये दिखाता है कि अलग अलग करेंट्स वेस्ट एशिया में इस वक्त मौजूद है, जिसपे रूस भी प्लेयर है, तुर्की भी प्लेयर है, सिर्फ बाहरी प्लेयर अमेरिका पहले था, वो उनकी इस एक छत्र आधिपत्य जो था इस इलाके में वो नहीं है। तो मेरे ख्याल से तुर्की, रूस और यूक्रेन को लेके जो बातचीत चल रही थी उसका कुछ और ही जगह पर इसकी निर्णय होगा, क्योंकि मुख्य इस पे है यूक्रेन, इसमें रूस इतना अहम भूमिका नहीं अदा कर रही है, क्योंकि वो पहले ही कह चुकी है हम वीट एक्सपोर्ट यूक्रेन से अलाउ करेंगे। हमारी दो ही चीज है, एक तो माइंस हटा के उनको जहाजों को जाने की सुविधा करनी पड़ेगी, वो यूक्रेन के वाटर्स पे है, यूक्रेन ने ये किया है, हमने ये नहीं किया है, तो उनको करनी पड़ेगी।
जो ब्लैक सी ब्लैक सी और उड़ीसा बंदरगाह की जो बातचीत है।
हाँ, क्योंकि जाना तो है ब्लैक सी से ही ना, समुद्र से अगर वीट जाएगा तो कोस्ट लाइन को उनका सिर्फ जो है यूक्रेन के लिए तो ब्लैक सी ही है।
जी जी,
तो उस पोर्ट जो है सबसे बड़ा पोर्ट ओडेसा है, उसमें माइकोलेव भी है, वो भी एक पोर्ट है। इन जगहों से अगर एक्सपोर्ट होगा तो आपका माइंस हटा के एक पैसेज बनानी पड़ेगी और उसके लिए यूक्रेन राजी है कि तुर्की उसको करेगा। और दूसरी बात रूस का कहना था कि जहाज जो जाएगा खाली जहाज जाए और वीट वहां से जाए, क्योंकि ये इसकी जिम्मेदारी भी तुर्की को लेनी पड़ेगी। तुर्की दोनों चीजों को मान गया है, वो कहा है माइंड भी हम हटाने में मदद करेंगे और हम ये भी करेंगे।
क्योंकि
तो अब जो है बॉल जिसे कहते हैं यूक्रेन के कोर्ट में है, वो ये मानता है या नहीं मानता। लगता है रूस बहुत पहले से कहते आया है, हमारे तरफ से कोई इस पे रुकावट नहीं है, तो हमें लगता है कि ये चीज रूस तो पहले से ही मानने के लिए तैयार था। इस हफ्ते में ये निष्कर्ष में, निष्कर्ष में हम पहुंचेंगे क्या सचमुच शुरू होगा या नहीं। इसको होने में, व्हीट एक्सपोर्ट होने में एक महीना कम से कम लगेगा। पर अच्छी खबर यह है, इन सब चीज को देखते हुए दुनिया में व्हीट की कीमत जो काफी ऊंचा जा रहा था वो नीचे आ रहा है। फूड inflation शायद इससे रुक जाए या घट जाए, ये दुनिया के लिए अच्छी खबर है। और वीट अगर मार्केट में पहुँचता है तो दुनिया के लिए दूसरी अच्छी खबर होगी, दाम कम और उपलब्धि, दोनों चीज जायज है, दोनों चीज अहमियत रखती है। तुर्की इसमें एक रोल प्ले कर रहा है, इंडिपेंडेंट रोल प्ले कर रहा है, जो इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट रोल शायद वो वेस्ट एशिया में प्ले करना चाहता है, सिर्फ अमेरिका के साथ नहीं, रूस के साथ नहीं, दोनों तरफ उसका खेल चलेगा। और उसका मूल चीज जो है कि वो अपना, अपनी देश की जो उसकी समझ है कि हमें क्या करना चाहिए, उस दृष्टि दिशा में जाएँगे। तो जो मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात चल रही है वो फिर उसकी झलक वेस्ट एशिया में इन सब का जो क्या कह सकते इन सब गतिविधि से नजर आ रहा है कि multiple players, multiple directions, multipolar world West Asia में भी शायद देखने को मिलेगा। ईरान, सऊदी अरेबिया, इसराइल, ये सब अपना भूमिका अदा करेंगे। तो देखने की बात है कि शतरंज, इस वेस्ट एशिया का शतरंज में खेल क्या निकलता है, प्लेयर्स अभी पहले से ज्यादा है।
जी, और इस पर संयुक्त राष्ट्र भी तकरीबन सहमत है, ये जो पूरी डील है उसको उसकी हरी झंडी भी मिली हुई है। इसी से जुड़ा एक और अहम सवाल है जो यूक्रेन संघर्ष से जुड़ा हुआ सवाल है, जो हमने देखा कि किस तरह से रूस पे सैंक्शंस लगे, उसके बाद पूरा यूरोप जिस भीषण संकट की ओर बढ़ रहा है, जिससे वो निकलना भी चाह रहा है, इसी बीच जो जर्मनी को सप्लाई जाती है नॉर्ड वन से, रूस से जो गैस जाती है, उसकी मेंटेनेंस के लिए रोका गया और उसके बाद से जो आशंकाएँ हैं वह बता रही हैं कि यूरोप एक बहुत गहरे संकट को भाप रहा है, देख रहा है। ये जो क्योंकि रूस कह रहा है कि ये नॉर्मल मेंटेनेंस के लिए रोका गया है, हर बार होता है ऐसा, लेकिन आशंकाएँ यूरोप में हैं कि अगर ये समय पर नहीं खुला तो जिस तरह का संकट है उनके पास गैस का, वह बढ़ जाएगा।
देखिए, इसमें दो चीज है। एक तो है कि रूस पिछले दिन फोर्स मैजूर की बात की कि फोर्स मैजूर कॉन्ट्रैक्ट में वो होता है कि जो हमारे हाथ में नहीं है, ऐसा कोई चीज अगर होता है तो फोर्स मैजूर की एक क्लॉज रहती है हर कॉन्ट्रैक्ट में। तो उन्होंने फोर्स मैजूर क्लॉज की उसने लेके बताया है कि हमारा जो सात दिन के बाद मेंटेनेंस पीरियड के बाद जो सप्लाई शुरू होने वाला था उसमें हमारी रुकावट आएगी, आ सकती है, क्योंकि फोर्स मैजोर होने की संभावना है।
किस चीज़ को लेके फोर्स मैजूर है ये बताया नहीं है। जो गैस टरबाइन कनाडा के पास था, जो कनाडा सैंक्शन किया हुआ था, भेज नहीं रहा था, वो अभी उसको खबर के मुताबिक उसको भेजा है, पर उसको रूस के पास पहुँचने में, और वो क्योंकि वो लैंड से जाएगा जर्मनी से और लैंड से फिनलैंड के ज़रिए रूस पहुंचेगा, उस पर लग के कह रहे हैं कि 24 तारीख तक वो रूस पहुंचेगा। इसके बाद उसको नॉर्थ स्ट्रीम स्टेशन में लगाना वगैरह के लिए भी दो तीन दिन चाहिए, इसके बाद टेस्टिंग करनी पड़ेगी। तो रूस के लिए ऐसा नहीं है कि टरबाइन आ गया और स्विच आपने ऑन किया, गैस चल पड़ा, ऐसा नहीं होगा, तो उसके लिए भी टाइम लगेगा। तो ये तो हाँ पाँच सात दस दिन, तो ये तो उनकी एक कनाडा और जर्मनी के बीच में एक किया हुआ संकट है, जिसके अब जर्मनी भोगत रहा है और यूरोप भी इस पे भोगत रहेगा, क्योंकि नॉर्ड स्ट्रीम वन की सप्लाई जर्मनी के ज़रिए दूसरे दूसरे देशों के पास भी पहुँचता है।
हाँ, तकरीबन दस दिन कहा है उन्होंने।
तो उनके पास स्टोरेज तो है, ऐसा नहीं उनका स्टोरेज ज़ीरो है, उनके पास स्टोरेज है, पर वो स्टोरेज बढ़ाना चाहते हैं या रखना चाहते हैं शीत के लिए, विंटर के लिए रखना चाहते हैं, जबकि उनकी डिमांड काफी बढ़ती है। तो उनको वो जमा करने का मौका जो वो चाहते हैं सप्लाई से, वो नहीं मिल रहा है। पर ये बार बार हमें कहने की जरूरत है, ये बनाई हुई संकट है, ये कोई संकट था नहीं, ये तो टरबाइन कनाडा रोक के संकट पैदा किया है। और अगर कहते हैं तो वजूहात है, हो सकता है, पर वजूहात का मौका तो कनाडा और जर्मनी मिलके किया है। अगर ये सोच समझ के पहले से ही इसको ठीक ठाक तरीके से रखते तो रूस के पास ये वजूहात भी नहीं बनता। तो सवाल तो ये है कि रूस के ऊपर आपने सैंक्शन लगाया, आप रूस को कह रहे हो आपको गुड बॉय बनना है, हम जो करेंगे वो तो ठीक है, पर उसकी प्रतिक्रिया में आप कुछ मत करो। तो ये तो लगता है कि थोड़ा जब, थोड़ी जबरदस्ती है, चित भी मेरी पट भी मेरी, ये वाला राजनीति अगर करे इसका,
जी प्रबीर, एक चीज आपसे मैं यहाँ जानना एक चीज आपसे यहाँ जानना चाहती हूँ, ये जो पूरा संकट है, क्योंकि सैंक्शंस हैं और उसको लेकर यूरोप काफी कट कटिबद्ध भी दिखाई दे रहा है कि हाँ हम सैंक्शंस लगाएँगे और गैस की जो कमी या संकट होगा उससे उबरेंगे। अभी की जो स्थिति है उसमें आपको क्या लगता है, क्योंकि एक पैनिक है यूरोप में, सैंक्शन से भी वो पीछे नहीं हट रहे हैं और उन्हें गैस भी चाहिए, ईंधन भी चाहिए।
तो इसे कहते हैं ना कि चित भी मेरी पट भी मेरी, वही तो मैं कह रहा हूँ। तो ये सैंक्शंस भी हम लगाएँगे पर गैस भी हमें चाहिए, तो हम जो करना चाहेंगे वो करेंगे। हम आपको बता रहे हैं कि तेल खरीदना हम दिसंबर के बाद बंद कर देंगे, तो ये सब धमकियाँ आप एक तरफ़ से दे रहे हो, दूसरी तरफ़ आपकी गैस सप्लाईज रूस के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये चीज़ें हल अगर करना है तो बैठ के ही तो हल होगा ना, धमकी से और डंडे से थोड़ी हल होगा। तो मुझे तो एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है कि जब इनकी इतनी डिपेंडेंस रूस पे है, तब ऐसे कदम वो क्यों ले रहे हैं जिसका उनके हाथ में सुलह करने के लिए कुछ है नहीं। उनके पास ऑल्टरनेटिव सोर्सेस नहीं है। एलएनजी का दाम अभी बढ़ा तो है ही, पर एलएनजी उपलब्ध नहीं है। तो जिस पैमाने में उनको चाहिए वो कहाँ से ये लाएँगे उनको खुद नहीं मालूम। तो झोली लेके तो जा रहे हैं बहुत जगहों पे, पर तेल अगर इंटरनेशनल मार्केट में है नहीं और वो पैदा करने की शक्ति ना अमेरिका के पास है, ना सऊदी अरेबिया के पास, ना दूसरे वेस्ट एशियन मुल्कों के पास है। वो खुद कह चुके सऊदी अरेबिया पब्लिकली नहीं कह रहे हैं कि हम ओपेक का जो रूल्स है वही फॉलो करेंगे, इससे ज़्यादा हम उत्पादन करने की स्थिति में नहीं है और ये तो नहीं करेंगे।
नहीं।
तो ये देखते हुए तेल की यूरोप की सोल्यूशन, गैस की यूरोप की सोल्यूशन उनके हाथ में है नहीं, पर क्यों फिर भी बैठ के यूक्रेन की युद्ध को कैसे शांति की दिशा में ले जाए उसकी कोशिश न करके जंग को कैसे जारी रखे, और ये शांति की रास्ता अगर अपनाते भी है तो शोल्स उनकी प्रेसिडेंट ने कहा है सैंक्शन तो बरकरार रहेगा। तो ये जब कहते हैं आप तो कोई इंसेंटिव शांति के लिए भी नहीं होता दूसरे मुल्क के पास। और रूस तो कह ही रहा है कि हम तो बैठते बैठ के बातचीत करने के लिए तैयार है, बशर्ते कोई आए बातचीत तो करे जिसपे हम कुछ हल निकाल सकते हैं। तो ना नेटो, ना यूरोपियन यूनियन, ना यूक्रेन बातचीत करने के लिए तैयार है। जब जेलेंस्की ने बहुत पहले कहा था कि शायद शांति हो जाएगी, बेलारूस पे हम उस ऐसे जगह पे पहुँचे हैं, शांति शायद आई, हाँ आने ही वाला है, तो उससे तो एकदम ही पीछे हट गया और कह रहे कि जब तक रूस पूरा पीछे नहीं जाएगा, क्राइमिया भी नहीं छोड़ देगा, पूरा डोनेट डोनेस्क से पूरा हट नहीं जाएगा, तब तक हम शांति की बात ही नहीं करेंगे।
एक मीटिंग करेंगे।
तो उससे तो कुछ होने वाला नहीं है।
जी। आ, आ, प्रबीर, अब इसके बाद हम चलेंगे अपने पड़ोसी देश श्रीलंका की तरफ। वहाँ पर हमने देखा, पिछली बार भी हमने चर्चा की कि बहुत तेजी से घटनाक्रम जो gotabaya rajpaksha या यूँ कहिए कि rajpaksha खानदान के खिलाफ था, वह बहुत असरदार रहा। gotabaya भागे, सत्ता परिवर्तन की तरफ, उसके अलावा कोई विकल्प इस तर, इस समय नहीं है। 20 तारीख को नए राष्ट्रपति का चुनाव होना है। आर्थिक संकट और राजनीतिक संकट दोनों अभी श्रीलंका पर कायम है।
देखिए, आर्थिक संकट तभी हल हो सकता है जब राजनीतिक संकट श्रीलंका के राष्ट्र की जो है वो कुछ हद तक हल हो। मतलब एक क्रेडिबल सरकार आए जो अंतर्राष्ट्रीय समझौता कर पाए और जनता के लिए वो एक लेजिटिमेट सरकार हो, पॉलिटिकली लेजिटिमेट सरकार हो, क्योंकि उन्होंने साफ कहा था पिछले बार ही जब पहला अभ्युत्थान हुआ था तभी उन्होंने कहा था कि gotabaya को जाना पड़ेगा। gotabaya माने नहीं। जब ये फिर विस्फोट हुआ तब भागे, वो भी बड़े मुश्किल से भागे। तो ये तो ये दिखाता है कि श्रीलंका की जो राजनीतिक क्या कहेंगे नुमाइंदे हैं इस वक्त, वो अपनी पॉलिटिकल लेजिटिमेसी कैसे फिर कायम करे, वो उस समझ से इस वक्त बाहर है। तो क्या इस पार्लियामेंट में जहाँ पर rajpaksha की जो पार्टी है, rajpaksha की जो पार्टी है, उसकी बहुमत है, वो अगर चाहता है कि ऐसे अपना एक पिट्ठू बैठा बैठा दे प्रेसिडेंट के रूप में, तो क्या जनता उसको मानेगी?
जी।
जनता नहीं मानेगी।
क्योंकि हमने ये भी देखा कि विक्रम सिंघे के लिए लोग तैयार नहीं, विक्रम सिंघे पर भी बहुत तगड़ा विरोध वहाँ पर हुआ, उनका घर ही जला दिया गया।
विक्रम सिंघे का पहला का जो तस्वीर था वो इस वक्त है नहीं, क्योंकि वो अपने पार्टी से एकमात्र संसद चुने गए और इस वक्त उनको लगता है, सभी लोगों का ये मानना है श्रीलंका में, काफी हद तक वो rajpaksha के साथ रहे हैं और rajpaksha को कैसे बचाया जाए उसकी कोशिश में थे, नहीं तो बहुत पहले gotabaya को वो कह सकते थे अब चले जाइए, छोड़ दीजिए प्रेसिडेंट, नहीं तो ये सुलह नहीं होगा। वो कहा नहीं। तो ये जो एक शांतिपूर्ण सहावस्थान करना चाहते थे विक्रम सिंघे rajpaksha के साथ, उसके वजह से उनकी छवि काफी खराब हुई है। और वो अगर फिर प्रेसिडेंट बन के आते, एक्टिंग एक्टिंग प्रेसिडेंट इस वक्त है क्योंकि gotabaya रिजाइन कर दिए हैं, तो अगर वो फिर प्रेसिडेंट बन के आते हैं तो क्या उनकी पॉलिटिकल लेजिटिमेसी होगी? मुझे तो जो आपने कहा कि मुझे तो नहीं लगता है लेजिटिमेसी, पॉलिटिकल लेजिटिमेसी होगी। तो क्या कोशिश करते हैं rajpaksha की पार्टी, जिसकी बहुमत इस वक्त श्रीलंका की पार्लियामेंट में है, क्या करता है, इस पर काफी हद तक डिपेंड करेगा श्रीलंका किस रास्ते में जाएगा। नहीं तो अराजकता के रास्ते में तो इस वक्त है ही। तो दिमाग यही लगाए अगर कोई भी न्यूनतम दिमाग लगाए तो एक क्रेडिबल ऐसे लोग को नियुक्त करना चाहिए प्रेसिडेंट के लिए जो कम से कम श्रीलंका की जनता के सामने कुछ अपना क्रेडिबिलिटी रख पाएगा और उसके ज़रिए इलेक्शन की एक घोषणा करे और तब तक के लिए आईएमएफ के साथ निगोशिएट करने के लिए सरकार कम से कम रहेगी, जिसकी ये लेजिटिमेसी होगी जनता के पास कि हम इतना तक करेंगे सिर्फ़ कि सामयिक जो इस वक्त की जो टेम्पररी क्राइसिस है, उससे उभरने के लिए आप मान जाइए, हम ये बातचीत करके आपके सामने आएँगे चुनाव के लिए।
बाहर निकल सकें।
तब लगता है कि पॉलिटिकल लेजिटिमेसी सरकार की होगी। सवाल इकोनॉमिक क्राइसिस तभी उससे आप उभर सकते हो जब एक पॉलिटिकल लेजिटिमेट सरकार आपके सामने होगी। जब तक वो नहीं होगी तो ये दोनों तरफ़ से गाड़ी रुकी।
जी। तो हम नजर बनाए रखेंगे श्रीलंका पर, पता ही चल जाएगा कि किस तरफ श्रीलंका बढ़ रहा है। शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि एक कड़ी दूसरी कड़ी से किस तरह से जुड़ती है। रुपया गिरता है, यूरो गिरता है, महंगाई बढ़ती है, अनाज की किल्लत होती है और सबके तार जुड़े हैं युद्ध से, संघर्ष से। सबको अपने अपने मुल्कों को बचाने की चिंता है, लेकिन दुख की बात है कि दुनिया को बचाने की चिंता नहीं। इतना बड़ा संकट है, लेकिन देखिए शांति के लिए कोई फिक्रमंद नहीं। ऐसा क्यों है? चलिए आप भी खोजिए इसका जवाब और हम भी करेंगे इसकी पड़ताल। तब तक दीजिए इजाजत। शुक्रिया।